Guru Nanak की रचनाओं का संग्रह किस वर्ष किया गया? सोलह सौ चार में। गुरु नानक देव ने क्या कहते हुए प्राण त्याग दिए? वाहेगुरु। नानक देव ने जगत का सार किसे कहा? हरि कीर्तन को। किसके बिना संसार में जन्म लेना व्यर्थ है? भगवत नाम के। ब्रह्म का निवास स्थान है। संत हृदय। महियल का मानक आधुनिक शब्द है। धरती पर। वाणी कब विष के समान हो जाती है? राम नाम स्मरण के बिना। हरि रस किसे कहा गया है? ब्रह्मानंद को। गुरु नानक किस भक्ति धारा के कवि हैं? निर्गुण भक्ति धारा के। गुरु नानक ने प्रचार किया निर्गुण ब्रह्म की भक्ति का। गुरु नानक की रचनाओं के संग्रह का क्या नाम है? गुरु ग्रंथ साहिब। आसा दी वार किसकी रचना है? गुरु नानक की। गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था?
ननकाना साहब में। हरिरस किसकी कृति है? गुरु नानक की। गुरु नानक की माता जी का नाम क्या था? तृप्ता। सुलक्षणी कौन थी?
गुरु नानक की पत्नी।
गुरु नानक के पद किस भाषा में रचित है? पंजाबी मिश्रित ब्रजभाषा। गुरु नानक के जन्म स्थान को क्या कहते हैं? ननकाना साहेब।
ननकाना साहब कहाँ अवस्थित है? पाकिस्तान में। गुरु नानक की रचना है। सोहिला, जापुजी, आसा दी वार, इनमें सभी। गुरु नानक ने किन्हें सम्मान दिया है? स्त्रियों को।
कौन पहले संत है जिन्होंने विदेशी आक्रमणकारियों के विरोध में आवाज़ उठाई?
गुरु नानक जी ने।
जो नर दुख में दुख नहीं माने किस लेखक की कृति है?
गुरु नानक की।
गुरु नानक की कथन किस कवि के कथन से मिलता है? कबीरदास के कथन से। गुरु नानक की मृत्यु कब हुई थी? पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में हुआ था। सिख धर्म का प्रवर्तक किसे कहा जाता है?
गुरु नानक को।
गुरु नानक का जन्म स्थान है।
तलवंडी ग्राम में हुआ था। गुरु नानक का जन्म स्थान कहाँ है? ननकाना साहब। गुरु नानक के पिता थे कालूचंद्र खत्री। सिख धर्म के प्रवर्तक थे गुरु नानक साहब। किस मुगल सम्राट से गुरु नानक की भेंट हुई थी? बाबर से। गुरु नानक की रचनाओं का संग्रह किसके द्वारा किया गया? गुरु अर्जुन देव के द्वारा किया गया। गुरु नानक का जन्म कब हुआ था? चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में।
गुरु नानक का जन्म कहाँ हुआ था? तलवंडी के लाहौर में हुआ था।